Hi guys, आज के वीडियो में मैं आपको घुमाऊंगी 2000 एकड में बनी रामुजी फिल्म सिटी, which is the biggest film complex in the world. यही पर दिखाया था पाहुबली ने अपना बल. यही पर गये थे राधे भाईया जेल. और इन ही मंदिर की सीडियों पर हुआ था SRK और Deepika का मेल. And yes, not to forget, ooh la la, ooh la la, वो भी यही हुआ था. तो चलिए, शरू कर दे हैं. Hi guys, welcome to my channel, Garma's Good Life. I am super duper excited today, क्योंकि मैं आई हूँ हूँ, हाईदरबाद की famous रामोजी फिल्म सिटी में. मैं आप कोई गाइड़ तूर देने वाली हूँ, रामोजी फिल्म सिटी का आज. अगर आप यहाँ पर आते हैं, कैसे आप टिकेट ले सकते हैं, अंदर क्या-क्या अट्राक्शन्स हैं, कौन-कौन से फिल्म के सेट्स हैं, उन सब की बात आज हम इस एपिसोड में करने वाले हैं, so make sure that you watch it till the end. चलिए, अंदर चलते हैं. This is the booking counter. टिकेट के जो प्राइस हैं, वो में description में डालूँगी. यह जो spot है, आप अपनी गाड़ी अगर लेकर आ रहे हैं, तो आपको अपनी कार यहाँ पर पार्क करनी होगी. उसके बाद आप यहाँ से टिकेट खरीदिये. इनकी बस है, क्योंकि जो actual film city है ना, वो यहाँ से अंदर आठ किलो मेटर जाना पड़ता है. तो इनकी ही बस आपको अंदर तक लेकर जाएगी. और जो film city का main gate है, वहाँ पर जब आप उत्रेंगे, तो वहाँ पर विंटेज बसे हैं, जो आपको actual जो अंदर रामोजी film city जहाँ सेट ने और बाकी attractions हैं, वो घुमाएगी. तो देर के इस बात की, चलिये चलते हैं. So guys, this is the main entry of रामोजी film city, और यह जो है ना, यह वो विंटेज प्यारी सी बस है, जिसकी मैं बात कर रही थी, जो आपको अंदर पूरा film city घुमाएगी, सोच रहू चड़ी जाती हूँ इसमें, आजाओ. ताड़ा, नहीं मेरे पास गाड़ी है, बस में नहीं जा सकती मैं, चलो. बाहू बली, येस, अब हम रामोजी film city की one of the major attractions देखने जा रहे हैं, बाहू बली की shooting यहीं पर हुई है, जो पूरा setup था बाहू बली का, वो as it is है, I am very excited to see की बाहू बली कहा और कैसे शूट हुई थी, आएए. Guys, रामोजी film city में बाहू बली का ये जो पूरा माहौल क्रिएट किया गया है, इट इस सूपर डूपर fun and it's a must do. बाहू बली काफेटेरिया भी है, यहाँ पे बाहू बली बिर्यानी चालेंज भी होता है, I think India का ये इंडिजिनस जो इन होने यहाँ पे एक theme park जैसा create कर दिया है ना, बहुत-बहुत मुझे अच्छा लगा। So guys, now we are going to the next location, चलिये, चलते हैं। So guys, this is the central jail, जहाँ पे movie की shooting भी चलती है and it's an amazing location to explore as well. And friends, now my car is coming to the railway station, चैने एक्सप्रेस याद है आप लोगों को, Yes, Shahrukh और Deepika की famous film, Roachetti, again, he loves I think Ramoji Film City, उनकी बहुत सारी film में वो यहीं shoot करने के लिए आते हैं, मैंने आपको बताया, सूरे वंशी, हाली में, Akshay और Katrina के साथ उन्होंने यहाँ shoot की, गोलमाल फ्रेंचाइजी के भी बहुत सारे parts उन्होंने यहाँ shoot की है, all the best उन्होंने यहाँ shoot की थी, और Chennai Express की जो train है वो भी platform पर खड़ी है, चलिए आपको वो दिखाती हूँ, आइए! रेलवे स्टेशन पर जब भी कोई जाता है तो उसे हमेशा बस यही डर रहता है कि मेरी train ना छूट जाए, यह एक लौता ऐसा रेलवे स्टेशन है, जहां पर train ना कहीं जाती है, ना आती है, यह train यहीं घड़ी रहती है, कितने इत्मिनान से मैं इस train को अप्रोच कर रही हूँ, एक तरफ मथूरा सिटी दिख रही है मुझे यहां और दूसरी तरफ बैंगलूरू, वाह, ऐसा सिर्फ फिल्म सिटी में ही हो सकता है, और कहीं नहीं हो सकता, अगर कोई पुराने जमाने की फिल्म शूट करनी है, कोई और एरा दिखाना है, तो उसके लिए भी यहां पर इंतजाम है, नाइस, रामोजी फिल्म सिटी में भी है एक बहुत ही ब्यूडफुल टेंपल, चैने एक्सप्रेस में, आपको अगर याद हो तो यह टेंपल भी दिखाया गया था, एक ही जगह है, फिल्म सिटी जहां पर जूते चपल पहन के मंदिर में जाया जा सकता है, बिकोज यह रियल मंद मंदिर नहीं होते हैं, यह सेट होते हैं, जहां पर कोई भगवान नहीं होते, भगवान चाहे ना हो लेकिन फिर भी, यह मंदिर यहां पर आके मुझे काफी इसी इश्रद्धा वाली feeling आ रही है, बहुत ही ब्यूटफुल टेंपल है, और वो रस्ता आपको दिखाई दे र moments, मुझे इतनी सारी film के flashes आ रहे हैं यहां पर रामुजी Film City में घूमते वे कि मैं आपको क्या बता हूँ, आप लोग भी यहां पर आएंगे ना, मजा आ जाएगा, I promise you that. मंदिर के पावन दर्शन करने के बाद मैं आ गई हूँ, लेग गार्डन में, जहां पर हुआ था, उलला, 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 यार आया, डिर्टी पिच्चर का यह फेमस गाना, यहीं पर शूट हुआ था भाई, कितनी वराइटी है ना, यहां पर, This is a general hospital का set और इसी के adjacent जाता है रस्ता एरपोर्ट की एंट्री पे. You know, real life airports जो होते हैं, वो security zones होते हैं, वहां पर शूट करना थोड़ा difficult होता है, इसी लिए, अगर किसी को actual airport का exterior शूट करना होता है, they come to this place. पता नहीं किस की शूटिंग चल रही होगे जुन्होंने इसको विशाका पतनम बना दिया है, पर यह, I can guarantee you, इंडिया और अब्रॉड के बहुत सारे airports बन चुका होगा. Guys, यहाँ पे Ramuji Film City के अंदर फिलहाल एक Telugu Film की शूटिंग चल रही है, जी हाँ, यहाँ पे Tamil, Telugu, Malayalam, Kannad, Hindi, English, सारी languages की और world over से लोग आकर यहाँ पे अपनी films के production जो होते हैं, उसे करते हैं, और बहुत ही beautiful यह जगा है, यहाँ पे Princess Street, London की जो Princess Street है, उसकी तर्च पे यहाँ पे यह बनाया गया है, और All the Best की शूटिंग जो थी, उसमें कार्नेवल सीन है, रोई चटी ने शूट किया था, वो इसी street को यूज करके शूट किया था, and again, this place is very, very beautiful. Guys, यहाँ पे सूर्य वंशम की शूटिंग होई थी, सेट मैं एक सूर्य वंशम, जिन्दवाद, Chris 3 मोवी में देख सकते है, Big Fountain निकाल देके, Chris चाचू लगाये थे, बच्छों को मारते हैं, उस चंपे, Chris आके, वो लों को बच्छाते हैं, Chris 3 में यूज किया था इसको, यह खूरा फारन सिट दाले थे, यह राइड साट पे देखिये मेडम, यह मुगधिरा मुवी तिल्गो शूपरीट वा था, रामचरन की थी, यह वो मुवी यही शूट वा, मुगधिरा ना? यह मुगधिरा, बाइग राइड वाले रामचरन की आउंडोर लोकेशन तो पूरी तरह से यूज करते ही हैं, यह आप सामने देख रहे हैं, यह आप सामने देख रहे हैं, जहां पे, प्रोडूसर्स, डिरेक्टर्स, अपनी फिल्म की रिक्वार्मेंट के हिसाब से, सेट कंस्ट्रक्ट करवाते हैं, ओ माइग गॉड, लुक आट थे साइज, अफ देस्ट्रॉक्चुर, वैसे यहाँ पे ना सिर्फ फिल्मों की शूटिंग नहीं होती, इस ब्यूटफल ग्रीन स्पेस, क्यारी मिल्मों की शुक्त्रक्ट्रॉक्ष काईप लगार्में, वैसे ब्यूटफल, वैसे ब्यूटब।, वैसे ब्यूटब।, यहां पर हुआ फूर्ट पर्ट यहां पर हंदो पर्ट भी ज्यादा थाइप के वराइटी के बर्ट हैं and truly India में मैंने इस लेवल का bird park तो नहीं देखा है हाँ abroad में बहुत अच्छे अच्छे मैंने देखे हैं but उसी के लेवल का ये है and look at these plush toys, so cute hi parakeet ले जाओ इसको, सिंबा के लिए guys this place is embedded in culture as well यहाँ पर मनिपूरी दान्स के शो होते है then there is Kripalu Caves जहाँ पर I think Buddhism का कुछ रेलेवन्स है वो हम देखने जाएंगे and wow there is a beautiful performance going on culture और हिस्ट्री को दर्शाने वाले इस complex में आप एक्स्प्लोर कर सकते हैं Kripalu Caves and then you can spend some enjoyable moments at Hawa Mahal Guys, यहाँ पर बहुत सारे beautiful gardens है जिन में जाके आप सुकून से time spend कर सकते हैं लेकिन फिल्हाल मैं देखने जाना चाहती हूँ So Saahas which is the adventure park here Saahas यहाँ का adventure park है जहां पर यह तमाम activities हैं आप यहाँ पर ATV कर सकते हैं Zorbing है, paintball है then archery है, target shooting है तो अगर आप आते हैं तो plan करके आयेगा If you are an adventure enthusiast then this is the place for you Wow guys, रामो जी Film City में जब आप आएंगे तो आपको देखेगा यह बड़ा सा Guinness का certificate which says that this is the biggest film complex in the world वैसे यह जगह जहां पर मैं अभी हुना this is called Eureka Eureka का मतलब होता है happiness and I think this truly is a very happy place क्योंकि यहां पर live shows होते हैं यहां पर बच्चों के लिए एक play area है then carnival और बहुत सारी जो recreational activities है न वो Eureka में ही होती है यहां पर shows होते हैं filmी दुनिया है live stunt show होता है यहां पर then space यात्रा करके there is a thing जहां पर आपको feel आएगी कि आप space में हैं और यहां पर बहुत सारे photo op के लिए आपको props मिल जाएंगे बहुत सारी locations मिल जाएंगी तो आईए और Eureka को explore कीजिए सब जगह पर there are restaurants and cafe तो खाने पीने की कोई tension नहीं है आप कहीं पर भी जिस जगह पर भी है ब्रेक ले सकते हैं मस खाये पीजे और फिर से घूमना शुरू हो जाएए जाएगे जगह पाय जाएगे जो की श्रीमाद भगवत गीता और पुराने जमाने की जो राजा महाराजों के दर्बार होते थे थे ना उन्के वेसे पे बनाया है लोक आट दिस पुरा का पुरा दर्बार रेक्रिट किया गया है awesome वेल फ्रेंड्स अगर आप रामो जी फिल्म सिटी में किसी फेस्टिवल के टाइम पर आएंगे तो आप यहां शाम की खुबसूरत लाइटिंग देख सकते हैं और युरेका में कार्निवल और लाइफ शोउस का मज़ा भी उठा सकते हैं कि इस विशाल और भवे फिल्म सिटी को आप ज्यादा से ज्यादा गूम पाएं और इसे एंजोई कर पाएं